दोस्तों, इंटरनेट पे मैंने दो एडवर्टीजमेंट देखे, एक बाय मिस्टर sawan kapoor, दूसरा बाय मिस्टर rajiv talreja, जो ये प्रॉमिस करते हैं कि अगर आप इनको निन्यानवे रुपये दोगे या अगर आपके पास आज के डेट में निन्यानवे रुपये है, if you have 99 rupees in your pocket, that is sufficient for you to become successful in life. जी हाँ दोस्तों, निन्यानवे रुपये अगर है तो आप लाइफ में सक्सेसफुल हो। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा मिस्टर sawan kapoor, ऐसा मिस्टर rajiv talreja कहते हैं अपने एडवर्टीजमेंट में। एंड एडवर्टीजमेंट भी कैसा कि यही आ, इनका कोई ऑनलाइन सेशन है, इनका कोई online seminar है, इनका कोई online masterclass है जहां पे ज्वाइन करने के लिए आपको 99 रुपीस देना पड़ेगा। एंड वहां पे ये आपको ऐसे फंडे दे देंगे, वहां पे आपको ऐसा जो है कुछ कॉन्सेप्ट सिखा देंगे जिससे आप लाइफ में सक्सेसफुल हो जाओगे। तो सबसे पहले बात करते हैं what mister sawan kapoor does. Mister sawan kapoor is a career coach, है ना। ये कहते हैं कि अगर आप इन्हें 99 रुपीस दोगे तो ये अपने seminar में आपको जो है बैठने के लिए सीट देंगे एंड उनके seminar में ये आपको बताएंगे कि कैसे आपका salary 3 times हाइक हो जाएगा। अगर आज 20,000 कमाते हो, कल 60,000 कमाओगे। एक हफ्ते में आपको 4 job offers आ जाएंगे एंड आपको जो है 90 दिनों में आपका promotion हो जाएगा। तो इसके काउंटर में जो रियलिटी है, जो वास्तविकता है, वो मैं आपको बता दूं कि अगर किसी डेजिग्नेशन के लिए, अगर किसी पोस्ट के लिए industry standard अगर 25,000 है, मतलब अगर आप आज की डेट में जिस पोजीशन में काम कर रहे हो उस पोजीशन पे maximum salary अगर 25,000 रुपए है तो कोई आपको 20,000 का 3 गुना 60,000 कैसे पे करेगा? How is that going to happen, है ना। 20,000 का 60,000 तो तभी होगा कि जब आप किसी हायर पोस्ट में काम करोगे और आज जो काम कर रहे हो उसे छोड़ के अगर आप किसी सीनियर पोस्ट में काम करोगे तो वो काबिलियत भी तो होना चाहिए आप में, आप में वो स्किल भी तो होना चाहिए, आप में वो, आ, पीपल मैनेजमेंट स्किल्स भी तो होना चाहिए, आप में जो है उस डेजिग्नेशन को जस्टिफाई करने के लिए वो एक्सपीरियंस तो होना चाहिए। एंड एक्सपीरियंस तो टाइम के साथ आता है, है ना। 90 दिन में या 180 दिन में तो एक्सपीरियंस हो नहीं जाएगा, है ना। सालों के एक्सपीरियंस लगते हैं जब आप, आप जो है एक, आ, एंट्री लेवल पोजीशन से कोई लीडरशिप रोल पे जाते हो, है ना। तो even that claim does not inspire confidence. Second thing, Covid से पहले ही आपको एक महीने में 4 job offers नहीं आते थे एंड इनको 99 रुपीस देने से कैसे आज के मार्केट में आपको एक हफ्ते में 4 job offers मिल जाएंगे when every company is trying to focus on automation, they are deploying software systems जिससे वो मैन पावर का खर्चा मिनिमाइज कर सके, कम से कम मैन पावर में ये चल सके। Every company is trying to do so. Job cuts हो रहे हैं, we are entering into a recession, तो एक हफ्ते में आपको 4 job offers कैसे मिल जाएगा? It's not going to happen. It does not, uh, coincide और it does not match with the reality और with the truth.
इनका तीसरा जो दावा है कि नब्बे दिन में आपका promotion हो जाएगा, तो नब्बे दिन में मेरे भाई कैसे promotion होगा? मैंने सोल प्रोप्राइटरशिप से मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर चुका हूं। एवरीवेयर एक साल में लोगों का अप्राइजल होता है, जो आपका सैलरी बढ़ता है जब आप promotion होता है एंड एवरीथिंग, वो साल में एक बार होता है, नब्बे दिन में नहीं होता है। It does not happen. तो ये है, this is the clear picture कि ये एडवर्टीजमेंट में क्या बताते हैं, क्या प्रॉमिस करते हैं एंड रियलिटी क्या है। अब बात करते हैं मिस्टर rajiv talreja जी की, है ना। तो ये भी जो है 99 रुपीज़ में कोई online seminar करते हैं, जहां पे 99 रुपीज़ दे के अगर आप आ गए तो ये आपको जो है business के ऐसे मतलब कॉन्सेप्ट समझा देंगे। It does not you know it's not necessary rather कि आप business के लिए बने हो, आपको business समझ में आता है, क्या आप उतना मतलब मेंटली केपेबल हो कि एक business समझ के उसको ऑपरेट करने के लिए, ये सब एंट्री लेवल चेक्स कुछ है ही नहीं। Anybody can pay him 99 rupees, join the session, he gives you some tips and advices, and then you become the next Vijay Shekhar Sharma, you become the next Bhavish Agarwal, you become the next uh, Anish Achuthan and uh, who else, like you know, मतलब Elon Musk, Jeff Bezos, कुछ भी बनना है बन जाओ 99 रुपीस में, है ना। तो इन कंक्लूजन मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि जिंदगी में अगर आप कुछ करना चाहते हो, if you want to do good in your professional career, job में, पहला चीज जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है कि सिर झुका के कितना अच्छे से आप चापलूसी कर सकते हो। एचआर पॉलिसीज भूल जाओ, एचआर पॉलिसीज में बहुत कुछ लिखा हुआ रहता है, लेकिन अगर आप अपने बॉस को, आप अपने you know कोवर्कर्स के साथ अगर तेल लगा के जी हजूरी करके अगर सिर झुका के अपना ज़मीर मार के अगर काम कर सकते हो तो आप सस्टेन करोगे, तो आपका promotion होगा। तीसरा चीज, स्किल्स एंड एक्सपीरियंस होना चाहिए उस पोजीशन को जस्टिफाई करने के लिए या promotion के लिए। जिस पोजीशन में प्रमोट हो गए उस उस पोजीशन पे काम करने लायक आपने उतना स्किल, उतना एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आप मैनेजरियल पोजीशन में अगर आप जा रहे हो तो आप में people management skills and leadership skills होना चाहिए। अगर नहीं है तो इस पर आप वर्कआउट कर सकते हो, है ना। एंड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, है ना। तो ये सारा चीज मैटर करता है अगर आप अपने जॉब में promotion चाहते हो। एंड अगर आप business में आना चाहते हो तो you have to understand कि what value you can create with your product for people and society. सबसे पहले तो आपको यह समझना पड़ेगा, सबसे पहले आपके पास एक प्रोडक्ट या सर्विस होना पड़ेगा। आपको सोचना पड़ेगा कि उस प्रोडक्ट एंड सर्विस लोग आपसे क्यों खरीदेंगे, एक बार खरीदेंगे या इसको बार बार खरीदेंगे। ऐसा कौन सा प्रोडक्ट या सर्विस आप बना सकते हो जो हर बार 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 लोग आपसे खरीदते रहेंगे। आपका कंपटीशन क्या है? अगर कंपटीशन है तो भी it's not mandatory कि आप मतलब उस business में आ ही नहीं सकते, आ सकते हो, लेकिन आपके प्रोडक्ट में ऐसा कौन सा यूएसपी होगा, यूनिक सेलिंग पॉइंट होगा जिसके कारण जो एग्जिस्टिंग कंपटीशन है उसका प्रोडक्ट नहीं बिकेगा, उसका सर्विस नहीं बिकेगा, लेकिन आपका सर्विस बिकेगा। ऐसा क्या कर सकते हो आप, ये आपको सोचना पड़ेगा, है ना। एंड तब आप business पे आ सकते हो।
तो ये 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 सारा चीज़ मैटर करता है इन लाइफ। एंड मैं कौन होता हूँ ये सारा कुछ बोलने वाला, ठीक है, मेरा बैकग्राउंड एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था, आज भी हूँ, लेकिन खैर आज तो मतलब थोड़ा सुधार कर पाए अपने काबिलियत से। Bachelors in electronics and communication हूँ, साढ़े छः साल का प्रोफेशनल करियर रहा इन सोल प्रोप्राइटरशिप से लेके मल्टीनेशनल कंपनी तक। दस साल के ऊपर का एक्सपीरियंस है as a professional software engineer, data scientist, information security researcher and a business consultant. पिछले कुछ सालों से इंडिपेंडेंटली काम कर रहा हूँ, खुद का प्राइवेट प्रैक्टिस है, क्लाइंट्स को सर्विस देता हूँ, पीपल, business एंड सोसाइटी के लिए वैल्यू क्रिएट करता हूँ। And guess what, my professional fees is two hundred dollars an hour, है ना। एंड ये अगर मैं कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हो। आपको जो रियलिटी है, जो फैक्ट्स है, उस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। कोई कोर्स या कोई you know किसी का कोई you know कुछ फंडे अगर कोई आपको दे देगा, उससे आप, आप, आप आपके करियर को आप you know elevate नहीं कर सकते, है ना। उससे आप अपने ज़िंदगी में you know सफलता की शिखर तक नहीं पहुंच सकते। मेहनत करना पड़ेगा। मुझे याद है मैं रात को तीन चार बजे तक कोड का बग जब तक कंप्लीट नहीं कर लेता था, जब तक मैं समझ नहीं लेता था कि why am I getting error in my code, आंखें कितनी भी जले मैं सोता नहीं था। That is the hard work and dedication I have put in, and उसके ऊपर बेस्ड एक्सपीरियंस है। आज 500 के ऊपर कमर्शियल प्रोजेक्ट्स मैं कर चुका हूं। एंड दिस इज वाई आज के डेट में आई I T, I I am के बंदे जो जॉब नहीं करना चाहते, they take appointment, they come to me, they ask me कि ये मेरा आइडिया है, ये कितना वायबल है, इसका रेवेन्यू मॉडल क्या रहेगा, how do I reach out to the people, इसका सॉफ्टवेयर सिस्टम कैसे किस तरीके से बनेगा, and like how scalable is this. तो ये इन सारे सवालों का आंसर मैं लोगों को देता हूं and I get get paid for it. And जैसा मैंने आपको पहले भी कहा, I am not boasting, अगर मैं कर सकता हूं आप भी कर सकते हो, लेकिन work on yourself. You don't need some online unknown gurus to take money from you and you know, give you crazy advices. I think मैंने आपको फ्री में एडवाइस दिया है कि आप कैसे जॉब एंड uh, अपने you know entrepreneur journey में सक्सेस कर सकते हो। Give it a try. And अगर कोई कंसल्टेशन चाहिए, कमेंट सेक्शन में अपने सवाल पूछिए, सारे कमेंट्स में पढ़ता हूं and I will give you the advice. You don't need to pay me any money. हाँ, if you start a business, if you need to make a app, if you need to make a website, if you need to make a software to manage your business, ठीक है, you come to me, that is my profession. We discuss the pricing and we get this thing done. But the basic consultation, you come to me, I would give you consultation for free and I'll be happy कि अगर मेरे कंसल्टेशन से if you can do something in your life. At the end of the day, beyond money, अगर लोग मेरे एडवाइस से कुछ करता है, अगर लोग मेरे सजेशन से कुछ अच्छा अचीव कर पाते हैं लाइफ में, पैसे से ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मेरे को उसमें है। पैसा तो यार काबिलियत है, कमा लेंगे, हमेशा कमाएंगे, है ना। ऊपर वाले की दुआ है, अपने माता पिता के आशीर्वाद हमेशा अपने साथ है, एंड हाँ, क्लाइंट्स की भी दुआ है जिनके चेहरे में हम मुस्कान लाते हैं हमेशा।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है। एक ही रिक्वेस्ट है, अगर अच्छा लगा प्लीज गिव it like, अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा सबके साथ, ताकि और लोग भी देखें एंड और लोग भी कमेंट सेक्शन में बताएं कि हाँ वो क्या सोचते हैं, है ना। So that will be all for now, I will see you in the next one. So तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.